Hello everyone, welcome to our channel Everyday Life आज के हमारी रोचक और उप्यों की जानकारी है Difference between American Mustard and Dijon Mustard तो चलिए शू करते हैं आज सबसे पहले ये American Mustard जिसको इसके चमकीले पीले रंग के कारण Yellow Mustard के नाम से भी जाना जाता है ये पीली यानी सफेज सरसोख, पानी, सिर्के से बनी सौस है और इसको ये पीला रंग देने के लिए हल्दी का उप्योग किया जाता है इसका उप्योग सैंट्विच के भरावन ये फिलिंक्स में सौस की तरह, सलात की ड्रेसिंग में, टिप ये चटनी की तरह या भोजन को मेरिनेट करने में भी किया जाता है ये बाजार में पर्चुन की दुकान में आसानी से उपलब्ध है इसके इस 310 ग्राम की बोतल का मुले 135 रुपए है आज दूसरी है ये डिजॉन मस्टर्ड ये अमेरिकन मस्टर्ड की तरह ही मस्टर्ड से बनी एक सौस है ये फ्रांस के शेह डिजॉन से जन्मी है और वहां परंपरा गत्या टरिशन मेथड में इसे काली सरसो, वाइट वाइन, नमक और सिरके आधी को मिला कर बनाया जाता है सरसो की किस्म की भिनिता, दोनों सांस की भिनिता का मुख्य कारण है और सरसो की किस्मों को जानने के लिए आप हमारे पिछले वीडियो देख सकते हैं इसका उपयोग अमेरिकन मस्टर्ड की तरह ही सलान, सैंडविश, डिप या मैरिनेट की तरह किया जाता है यह डिजॉन मस्टर्ड डिपार्टमेंटल स्टोर्स और उनलाइन स्टोर्स में उपलाब्ध है इस 370 ग्राम बोतल का मूले 240 रुपे है यह अमेरिकन मस्टर्ड जो इस सरह के चमकीले पीले रंग में अधिक प्रशलित है जबकि डिजॉन मस्टर्ड इसी तरह हलकी पीली या फिर पीली और काली क्योंकि कुछ मस्टर्ड सॉस में सर्सों के बीच के चिलके भी दिखाई देते हैं में अधिक प्रशलित है दो अलग तरह की सर्सों तता अन्य समगरियों में थोड़ी भिनता के कारण इनका स्वाद भी भिन होता है वैसे दोनों सॉस में खटेपन और ज़ाल की प्रधानता है परन्तु इसमें थोड़ी सी कम ज़ाल ये पंजनसी है डिजॉन की तुल्ला में और इसमें अंत में यानि एंड नोट में थोड़ी सी मिठास है जबकि Dijon mustard में पंजनसी या जहान थोड़ी आदिक है और इसका स्वाद भी थोड़ा complex या जटल है आप recipe में इन्हें एक दूसरे से अदल बदल या interchange कर सकते हैं परन्तु recipe में एक विकल्प की तरह इनका उपयोग करते समय दी कई मात्रा से इनका उपयोग थोड़ा काम करें और हम आशा करते हैं आज के हमारी American mustard और Dijon mustard की यह जलग आपकी everyday life में ज़रूर उपयोगी रहेगी Thanks for watching and keep enjoying our everyday life